सुनना तो मुझे था मानने पुर्दान मंद्री जी से, डिफेंस मिनिस्टर साहब से, आउट्सोर्स कर दिया क्या है संबित पात्रा को, अब सरकार की जुबान भी, सरकार की मंचा भी वही बोले, क्रिकेट कौन खेल रहा भाई, बिजिस याय में कौन बैठा हुआ है, नहीं पुष्पुवर्शा हो रही थी, जी ट्वंटी के सफल होने की, आयोजन दो दिन नहीं रुख सकता था, ये दोहरा चरितर नहीं चलता है, दोहरे चरितर के साथ हिंदुस्तान सांस लेना भूल जाएगा, क्या बात कर रहा है, आपकी मर्जी हो, तो हवाई जहाज को बना रहे हैं, ये वीजबल धर्ज हो गया, आप लाग कहने वो कहते हैं ने, सक्स्पियर का जो है, आल दर पर्फियूम्स ऑफ अरेबिया शाल नोट बी अबल टो सूइट इस यो हैंड, दास दर्यालिटी, देखे मैं सीधी सी बात कहता हूँ, पाकिस्तान से बात हो तो हम हमारी शर्तों पे हो, हमारी शर्तों पे, और बात है सन्जी की नहीं किया है, इंदोस्तान ने बात की है, कई दफ़ा बात की है, बस लेके अटल जी गए थे, मैं तो कंधार वाले हैजाक का जिकर भी नहीं करना चाहता हूँ, कि बीजेपी के वक्त में क्या क्या हो रहा था फिर भी मेरा मानना है, कि साफ तोर पे एक कमिटमेंट जब तक ना हो, पाकिस्तान का, कि टेरर लाब्स के लिए, कि डेसिमेशन के लिए मैं अपने हाँ, कोशिश करूँगा, मुकमल करके दिखाूँगा, तब तक बातचीत, मैं समझता हूँ कि आधी अधूरी होगी,